इस पेपर ये और पेपर भी मिला कि कितना पर्शन का अटेम्ट हुआ थोड़ा चैट बॉक्स का यूज करेंगे तब एक समझ में आएगा टाइप इन टू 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 फोर वर्ट्स कैसा था आप लोग सब का एक्जाम सबसे बहले तो यह बताईए तब फिर क्या मेरे को एक पेपर का वो मिलेगा टेस्ट मिलेगा क्रशिक एभी तक मैंने पेपर का आर एसज का रप्लाई किया है तॉ गुआ grown-o no making तरो भी में लास्ट केस्ट वगया है यूपरे नाइन्टी टूमार्क्स पेपर भी 85 मार्क्स, पेपर A was a bit difficult, okay, जिससे क्या होदाने, एक एवरेज में मैं को आइडिया लग पाता है, and उस आइडिया से, then I can basically tell you all की, कितना, what can be the cut-off, okay, paper A was totally Bayesian statistics, okay, okay, now what is happening in statistics-based paper is, they are just picking up one topic, and देखो, यह मैंने आपको exam के पहले भी बोला था, now there are few kids, जो लोग अभी-अभी जिस चालू किये है, and उनका यह है कि they are posting on social media, कि यह important है, यह पढ़ लो, यह important है, but हमको काफी time हो गया, so it's quite, the paper is, CS का paper, CS1 specifically, जो मेर को जो लगता है, कि it starts after your point estimation, तो point estimation के बात का ही जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया, जो new chapters है, तो new chapters is of utmost important, जिसको हमने काफी depth में time लेके, बहुत सारे questions बगे, तो new chapters is the key, जो मेर को जो लगता है, and I guess सिधाक साश्च वांगे मैं, हमने, we have done justice, and all the other industry expert faculties, अब देखो, अब point यह है कि आगे क्या करना है, ठीक है, now, अब मैं, मैं को paper का एक taste मिल गया है, तो cut off can be somewhere around 59, because logo का अच्छा गया है, like I have got some reviews, logo का ठीक गया है, and आपका बहुत logo का first attempt था, बहुत, कितने लोगों का first attempt था, raise your hand, कितने लोगों का first attempt था, raise your hand, okay, तो जो लोगों का first attempt था, बहुत simple सी बात है, इसमें कोई घवराने वाली बात नहीं है, बहुत simple सी बात है कि first attempt में generally डर बहुत जादा लगता है, क्योंकि अभी यह तक आपने वो process को एक बर भी cross नहीं किया है, तो यह डर लगना सुभाविक है, बहुत लोग यह भी बोलते हैं, कि मतलब हम, हमको अभी यह नहीं समझ में आ रहा है, what should be the next step, right? आइड हमको यह लग रहा है कि हम fail हो जाएंगे, because हम इंडियन का mentality, mindset is towards the negative side, हम लोग को हमेशा यह लगता है कि हमारे संग खराब होगा, बट ऐसा नहीं है, 10 में, out of 10 times, 2 times हमारे साथ खराब होता है, 8 times हमारे साथ अच्छा होता है, ठीक है, and past में आपने जब board exams दिया, आपने कोई भी exams दिया, आप उसको अच्छे से clear भी किये हैं, ठीक है ना, so that is again, just hold on गया, okay, so basically that is again, I mean, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने पहले कोई exam clear नहीं किये है, फिर आपने कोई competitive exams में बैठ दिया नहीं है, ठीक है, अब task कि यह देखो, अगर आपने अपकी बार CS1 दिया है न, मैं दो ही milestone मानता हूं actual के course में, आज actuators इतना success हुआ, हमारा जो mantra है वो इतना success हुआ, वो क्यों हुआ rigorous training, right, rigorous training is very important, and I am really blessed कि आप लोग सब हमारे साथ जुड़े रहे, हमने batch 2 चालू किया, जिसको सिधात सर ने wonderfully complete किया, जिसको मैंने push रहा था starting में, and आपने देख ही लिया है कि हम कितना सारा life class provide करते हैं, चाहे वो physical हो, चाहे वो online हो, and we are really blessed कि आप लोग सब के acceptance से हमने Delhi center में successfully हमने हमने हमारे center established किया है, जहां हम लोग भी जाएंगे, हमारे industry experts भी जाएंगे, and I promise you all that we are very soon coming up with two more locations, which is Bengaluru and Bombay, so basically stay with us, okay, and it's all about the ecosystem that we have created over time, ठीक है न, तो दो milestone जो मैं मानता हूँ, एक होता है associate actuary और एक होता है fellow actuary, ठीक है न, तो associate actuary होता है जब अब 10 paper clear करते हो, so actually Vidya देखो, अभी तो वो plan में नहीं है, but definitely Bengaluru will be close, and जबी भी मैं वहाँ पर जाओंगा या फिर हमारे industry experts जाएंगे for some master classes, so definitely you can come to Bengaluru location, okay, so yeah, I'll definitely try more and more locations also, so देखो, बात यह है कि अभी किसके किसके मन में एक query आ रहा है कि आगे कैसे बढ़ा जाए, CS1 का exam तो सर हो गया, लिकिन अब आगे कैसे बढ़ा जाए, एकदम हाथ यह, सब लोग का मन में यह है, अब आगे कैसे बढ़ा जाए, पहला query यह है, दूसरा query आपके मन में आ रहा होगा, कि यार मैं अगर pass नहीं हुआ, मैं अगर pass नहीं हुई, तो क्या होगा, तीसरा आपके मन में जो डर आ रहा है, अगर अभी हमने और कोई paper ले लिया, और अगर हमारा यह paper नहीं निकला, तो क्या होगा, यह सब के मन में queries आ रहे होगे, और एक आ रहा होगा, कि यार मतलब 13 paper है, मेरे से हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, तो basically यह सारे type के बहुत common queries है, I was, I am just remembering my time when I gave CT1 का exam, उस समय मेरे को भी मन में यही thoughts आ रहे थे, मेरा paper भी decent गया था, I am not a very topper kind of a student, right? मेरे को भी थोरा time लगता है learning में, मैं भी भौत बार fail हुआ हूँ, मैं भी आपकी तरह ही हूँ, ठीक है? तो basically मेरे को यह जो ecosystem जो हमने बनाया है, आप एक चीज समझो, आज की दिन पर लोग चार साल में actually बन सकते हैं, पहला चीज अब यह समझो, इस चीज को आप accept करो कि लोग, लेकिन, लेकिन quantum of hundreds people are becoming qualified actually every year, okay? Every, every six months basically, every six months, ठीक है? तो ऐसा कुछ बहुत जादा tough नहीं है, अपने मन में वो mental barrier मत बनाओ कि मैंने कुछ बहुत जादा tough course लिये है, course is quite good, course has got booming opportunities in the risk management, actuarial में आप देखोगे, there is insurance, risk management, stock markets, finance, economics, banking, pensions, data analytics, artificial intelligence, बहुत सारे upcoming banking is there, बहुत सारे upcoming emerging scope, and like India में आज के दिन पर आप देखोगे, abroad में तो ही, like foreign का जो penetration है, that is roughly 13, 14, 15% के असपस का है, इंडिया का जो है, वो roughly 5% के असपस का है, so there is lot more to come up in India, right? and आज के दिन पर इंडिया में actively अगर आप देखोगे, 300 varied अलग-अलग companies हैं, जो लोग, employment opportunities दे रहे, but आपको भी capable बनना पड़ेगा, by the time you graduate, you should aim कि भाई, मेरा around 8 papers, 10 papers clear हो जाए, उसके लिए कि आपको जल्दी चालू करना पड़ेगा, जल्दी चालू करने का बहुत simple एक fund है, जो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है? अगर आपका पहले CM1 clear है, ठीक है, और अगर अभी आपने CS1 दिया है, CM1 clear है, CS1 दिया है, तो आपको CS2 देना है, उसके संग आपको एक छोटा paper देना, either CB1 और CB2, I'll always suggest कि आप एक छोटा paper दो, क्योंकि बहुत बर क्या होता है, बड़ा paper में, कुछ एक हलका साव के वज़े से, अगर आपका वो clear नहीं होता है, there is a withstand आपका छोटा paper में, ठीक है? तो एक बड़ा और एक छोटा का combination हमेश्वा हमको रखना चाहिए, अक्षिरीज में देर है 8 major papers and 5 छोटा papers, छोटा papers में CB123 हैं, CP23 है, अगर आप बड़ा के साथ एक छोटा देते होना, तो क्या होता है, आपका हर 6 मेना के इसाब से, आप 5 छोटा paper अगर बड़ा paper के साथ दे दोगे, तो 6 into 5, basically आपका धाई साल लगबग बच जाता है, धाई साल का calculation कैसे आ रहे है, है मेना में जो आप एक छोटा paper देते, for example, you're spending 6 months just to give CB1, you're spending 6 months just to give CB2, और maybe CP2, वो अगर आप एक बड़ा paper के साथ देते होना, तो आपका लगबग धाई साल यहां बच जाता है, right? and paper वो दो जो paper आप बड़ा paper दे रहे होना, gap में, gap में देना चाहिए आपको, gap में देने का मतलब यह है कि आप ऐसा paper चुनो, आइदर CB1 और CB2 जो gap में हो, gap में देने का मतलब यह है कि आप CS2 दोगे मोशली, अगर आपका पहले CM1 clear है तो, और अगर आपका CM1 clear नहीं है तो आप CM1 करोगे, बहुत सिंपल है, पहले बड़ा paper का बात कर लेते हैं, जो लोग का CS1 first attempt था, no doubt आप लोग सबको CM1 में enroll करना है, CM1 हलका lengthy है, term हलका लंबा है, अभी हमारा 16 तारिक से batch चालू हो रहे, ठीक हैं, तो जो online students है, मैं उनको यही recommend करूँगा, कि आप 16 तारिक को मेरे साथ जुड़े रही है, अभी अब क्या हो गया न, डेली में हम लोग का जो batch होगा, वो शाम के तवर्ड़ होगा, लेक चार बजे के बाद का होगा, क्यालकटा में जो मैं पढ़ाऊंगा, वो मैं 11 से 3 के बीच में पढ़ाऊंगा, मैं जो भी अभी batches करा रहा हूँ, मैं ट्राइ करूँगा, नवेंबर एंट तक मैं maximum portions complete करा दू, तो ये वाला batch सबके लिए advanced batch होगा, basically first mover batch होगा, ठीक है, उसके बाद में अगर मैं कुछ जैनवरी में नए batches announce करूँगा, तो देखो, अब की बार क्या हुआ था ना, जो हमारा batch 2 था, उसमें the problem which few students faced, उसका problem ये था कि, हम लोग का syllabus एकदम end पे खतम हुआ, batch 2 का, इसका reason क्या है, हमने सारे life classes provide के रहे, तो एक specified time होता है, उसमें न हम लोग complete करेंगे, but we completed, but we completed, this is very important, तो अपकी बार वैसा ना हो, इसलिए क्या करना है, batch 1 अपना बहुत पहले खतम हो गया था, तो इसलिए क्या है कि, batch 2 का वेट नहीं करना है, अपने को result का वेट नहीं करना है, भी result में आपका 3 मेना बाकिए है, तब तक के लिए हम लोग को अच्छे से पूरा, अगर आपका CM1 पहले clear नहीं है, तो CM1 आपको करना है, और अगर आपका CM1 clear है, तो आपको CS2 करना है, बहुत लोग ऐसे होंगे, जो पहले CM1 ले चुके हैं, तो वो लोग को CM1 ही करना है, उसके संग एक छोटा पेपर करना है, बहुत लोग ऐसे होंगे, CM1 नहीं लिया है, तो CM1 ले लो, CM1 clear है, तो CS2 करना है, ये दो combination है, सर मेरा इच्छा है, कि मैं पहले finance सिखूँ, मैं पहले stock market सिखूँ, अगर आपका CM1 clear है, CS1 दे दिया है, अभी आपका R का अच्छा flow है, टच है, तो आप R programming के साथ कर लो, पोर online students, CS2 का जो हमारा batch है, वो 17 तारिक से चालू हो रहा, शिवांग एवम is going to take the classes, ठीके ना, तो 17 तारिक से हमारा batch चालू हो रहा, फोर online students, ओके, और जो Calcutta में है, फिजिकल हमारा जो batch चालू होगा, वो आपका Calcutta में, आपका 24 त की around चालू होगा, ठीके है, बट मैं आपको यह ही suggest करूँगा, कि आप आज या फिर कल में admission लेके, आप क्या करो, आपको चालू कर देना है, ये flow को मत break होने दो, एक बर break लग जाता है ना, गाड़ी में फिर क्या होता है न, 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन, कहां निकल जाता है, पता ही नहीं लगता है, वो break नहीं आना चाहिए अपना पड़ाई में, अपने ये कोई milestone नहीं हुआ, अपने सिर्फ एक छोटा सा exam दियें, ये अपना milestone नहीं है, अपने हलका सा सांस उस दिन लेंगे, जिस दिन अपना 10 papers clear हो जाएगा, फिर अपने कब सांस लेंगे, जब अपना fully qualified actually अपने बन जाएँगे, डोंट कंचिडर गिविंग वन exam as a milestone, आज मैंने जब CA final का exam दिया था, I used to give one exam and then I used to sleep for two hours, and then again my first day after my exam था, like for example, Monday को मैं exam देखिया है, Wednesday को exam है, Friday को exam है, आपका Sunday को भी exam होते है, तो Sunday is even not spare, people are working very hard, and आज के दिन पर 99.99% students, they are very much career oriented, they are very much focused towards their career, they are goal oriented, आज हमारे आपर देखो session में, 60-70 लोग हैं already, कितने लोगों ने एक्जाम के पहले, they have taken the course, they have got the books, अब वो लोग चालू कर रहे हैं, तो कभी भी वेट मत करो, अभी आप लोग को आगे बढ़ना है, and trust me, it will be a great learning experience, lot of new facilities we are going to add, and this time we are also basically going to train you on artificial intelligence, हमने एक session लिया था, हम लोग और भी upcoming अच्छे अच्छे industry sessions कराएंगे, तो basically हमारा one-to-one mentoring अब की बढ़ और अच्छा solid हो जाएगा, तो हमने ecosystem पुरा create किया, last time we were in the developing phase, अब वो पुरा develop हो चुका है, अब हम लोग implementation phase में आ गए, now like it's very comfortable, and definitely if you all have my personal number 90381, जिससे community में मैं message जालता हूँ, अगर आपको कोई भी constructive criticism देना है, feedback देना है, या फिर आप ही आप में इसे दुबारा से पढ़ रहे हो, आपको कोई feedback देना है, कि sir, last time अपने ऐसे किये, तब कि अपने ऐसे करेंगे तो बेटर रहेगा, या को लाइफ क्लास का कोई problem नहीं होगा, लाइफ क्लास एकदम ample quantity में होगा, ठीक है ना, सिदाथ सर इस देर, शिवांगी मैम इस देर, तू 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 इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स आप देर, तो लाइफ क्लास का आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, रात में भी लाइफ क्लास होगा, आफ्टरनून में भी होगा, इवनिंग में भी होगा, फिजिकल देखो, कैलकटा देली स्टुट्ट्स अब लेश्ट की वो लोग अभी कर पारें, आपको लग रहे कि आपके इसाब से 59 आ रहा है, 58 आ रहा है, आप वहीं दहाड़ा मारके रोना चालू कर दोगे, फिर आप यह सोचोगे, फिर आप यह सोचोगे कि यार अगर पासिंग 60 हुआ, मैं दो नमबर से फेल हो जाऊंगा, वो जो तीन महना आपका रहेगा ना बेटा, वो पूरा खराब हो जाएगा, हर दिन आपके लिए एक मरने जैसा चीज हो जाएगा, तो मैं वो चीज नहीं चाहता हूँ, तो इसलिए मैं आपको सजेश्ट करना चाहूंगा, कि आप अभी आगे बढ़िये कोर्स में, रहेट, देली में भी बेटा, हमारा फैकल्टी बेस विल्कुल सेम रहेगा, वी विल बी ट्रावलिंग, आई एंड शिवांगे मां मंकित सब बी ट्रावलिंग, अल आवर इंडूस्ट्री एक्सपर्स आ देली, ठीक है, इस वेरी नियर तू नौर्थ कैंपस, एक्जाक्ट लोकेशन इस बिंग शेर्ड ऑन दो सोचल मीडिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वैधिका, आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हो, अगर आपका आईए, में शिफ्ट करना है, अब क्या है, मैं आपकी थोड़े क्वेरी ले लेता हूँ, अगर आपको combination related कोई भी queries है, जो बच्चे हमसे पहले कॉर्स ले चुके हैं, जो extension लेना चाहते हैं, तो ये इस weekend पे भी होगी गुंजन, there is no problem at all, ओके, no problem at all, there will be weekend classes, जो online classes हैं, जिनकी frequency देखिए, मैं को ये पता है, कि मैंने क्या quality आपको deliver किया है, मेरे faculties क्या quality रखते हैं, विश्वात करिए, हमने पूरे जी जान से आपको CS1 पढ़ाया है, ठीक है, तो ये पूजा सब बिल्कूल भी tension वाली बात नहीं, तब ही आप अभी join कर रहे हो ना, यही अगर आप तीन मेना बाद मेरे से पूछते, तो शायद मैं आपको बोलता, आपको सिर्फ CS2 दिन है, लिकिन अभी तो अपने पास में साड़े साथ मेने का टाइम है, अगर आप दिन का 3-4-5 घंटे को, मैं आपको honestly बताँ, अभी आपका काम है सिर्फ पढ़ना, और पढ़ने के टाइम पे न मेंको नहीं लगता है, कि आपको ये सोचना चाहिए, कि यार मेंको 5 घंटा पढ़ना पढ़ेगा क्या, मेंको तो 7 घंटा पढ़ना पढ़ेगा क्या, तो ये सब बिलकुल नहीं सोचना चाहिए, आपको अभी ये सोतना चाहिए कि मेरे को अगर ये दोनों पेपर क्लियर करना है तो मेरे को अभी इतना तो effort डालना ही है ये करना है तो इसके लिए में को ये effort तो डालना ही है this should be our strategy बहुत simple सी बात है यार इसमें इतना सोचने वाला बात नहीं है आठ घंटा पढ़ना तो पढ़ना पढ़ेगा अभी आपका काम भई है आप जब office में जाओगे तो आपको बारा बारा घंटा भी काम करना पढ़ेगा तो अभी आप एक student life जी रहे हैं तो आपको पढ़ना है अभी आपको पैसे का tension नहीं है parents पैसा दे रहे हैं अभी आपको सिर्फ पढ़ाई क आपके यहां पर कितने बच्चों ने admission लिया और कितने बच्चे qualify कर पारें यार आप बड़ा सोचोगे नहीं आप उस चीज को देख नहीं पा रहे हो तो आप बनोगे कैसे एक्जाम तो बाद में होता है पहले तो मन में बनना पड़ता है हम लोग कि हम लोग अच्छी बन गए हैं ठीक है या आई बी टेकिंग दा कोईरी बाई बाई वन या ओके सो एपरिल में से ओके आल गो इड़ गो इड़ाइक इस ओके सुदा फर्स कुईरी ड़ाइब गोट इस सर दिक्कत यह है कि कंसिस्टेंसी नहीं आती एंड में ही पढ़ाई का बड़न नहीं बेटा ऐसा नहीं करना है कालो राम चौधरी ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको आपको लगातार पढ़ना है यही तो मैं आपको समझा पढ़ाने का ट्राही कर रहा हूं हर दिन जैसे खाना खाते हैं जैसे सोते हैं जैसे आप स्कूल आप जैसे आप कॉलेज जाते हो तो हर दिन आपको वैसे पढ़ाई करना है तो हम पढ़ाने का ट्रीका थोड़ा गलत जा रहा है एक्जायम पॉइंट आपको सथ बता हूं मैं कभी भी ना सजेस्टन में बिलीब नहीं करका मैं अपना सी इंटर का क्छोड़ा सवरी शेर करता हूं आपके साथ में क्यों एक स्टूडेंट को कभी भी मतलब कि क्यों की पूह एक स्टूडेंट को ना कभी भी suggestion में या फिर मान लहो कोई भी टाइप का जो यह ओता है ना important इससे में क्यों believe नहीं करना चाहिए च्टुडेंट को मेरे संग क्या हुआ था मैं tax का paper था tax का बहुत लेंदी सिलिबस होता है तो मैं revise नहीं कर पाया था पूरा content तो मैंने tax holiday बोलके topic था वह छोड़ दिया था तो पता है paper में पंद्रा नमर का question उसी में उसी से आया था उस दिन मैंने decide कि कभी भी ना आगे से ऐसा कुछ छोड़के नहीं जाओंगा exam में पूरा institute का mat आपको पढ़ना है पूरा paper भी का resource आपको करने सारा आई आए का पर सारा आए आ एक पर सारा back question हम तो सब कुछ करा रहे हैं हम तो पैसा ही उसी बात कर ले रहे हैं हम तो सब कुछ करा रहे हैं तो आपको सारी चीज़े करनी है ठीक है ना exam का कोई बात नहीं है आप जब office म पढ़ना छोड़ दीजिए जितना हो सके मन लगा के पढ़िए अभी घिसी है अपने आपको घिसी है आज मेरा जो इतना नाम है आज इतना जो गुडविल है वो ऐसी थोड़ी है आज जो टॉपिक मैं बोर्ड में जाके पढ़ाता हूं उसको मैं पहले हजार बार पढ़ा च पूरा पूरा घिसाद हो अभी जैसे रेजल्ट का टेंशन रेजल्ट आपके हाथ में नहीं है अब आगे बढ़िए के साथ CB1 या फिर CB2 देख लीजिए जो भी आपका जो एक्जाम का जो डेट्स है ना एब चेक कर लीजिए आफ होई के वेबसेट पर अवेलेबल है ठीक है ना तो आप एक्जाम का डेट्स चेक कर लीजिए तो उसके इसाब से आप कर लीजिए नतल जो बेस्ट लेगे आप जो नया पेपर ले रहे हैं और आप जो पुराना पेपर है दोनों देंगे क्या दिक्गत है पुराना तो पढ़ा वही है रिभाइस करके देंगे तभी तो मैं बोल रहा हूं कि 30th November को मैं आपको एक डेडलाइन दे रहा हूं चली मिलके करते हैं 30th November तक जो कोर्स उसक को अच्छे से complete करते हैं फिर आगेगा देखेंगे अपन क्या दिखते हैं ठीके ना सर वीकेंड पर क्लास होंगी यह मैंने बता दिया येस वी हैब वीकेंड क्लासे नो प्रॉब्लम ओके अओके सो उसके बाद में देरार सम्मोर क्वेरीज अगर आपका जैसे सीम वन होगे यूशुट भूफिट सीएस टू बहुत लोग पोल रहें सीएस्टू के संग में चोटा पेपर नहीं होगा ऐसा कुछ नहीं है सब कुछ पॉसिबल है सब कुछ पॉसिबल है मैंनत करना पड़िए सब कुछ पॉसिबल विल देली वैज भी हाइब्रीड लाइक इन्रोल फिजिकल क्लास मिल जाता आश्यू तो सब कैसा बात कर आप हमारे स्टूरेंट है की नहीं है रिकॉर्डेट तो हम लोग डे बन पर आपको दे देंगे हंड़ेट परसेंट रिकॉर्डेट का तो सोचना ही नहीं है सर एप्रिल में CS2 के साथ CP2 की CP3 बेटर होगा CS2 के संग में CP3 देदो देविश क्योंकि CP2 क्या होगा ने Excel होगा तो CS2 का दो पेपर CP2 का दो पेपर टार हो जाएगा इसलिए कि CP3 देदो मैं बोलूँगा एक बड़ा और एक छोटा दो दो बड़ा देने के लावा आप एक बड़ा और एक छोटा दो गुंजन उरोड़ा बोल रही है CS1 नहीं क्लियर हुआ तो एक चुरी आगे करनी डेफिनेटली अरे एक अटेंप तो ट्राय तो करो ट्राय तो करो एक पेपर क्या दिक्कत है मन लगा के और अच्छे से पढ़ो शुरू-शुरू में होता है नाका में अभी आती है तो क्या हो गया किसी के लाइफ में पहले किसी के लाइफ में बाद अगर आप करना चाहते हैं पेस्ट कोर्स पोर रिस्क मैनेजमेंट एड डेफिनेटली बेस्ट इंकलाइन कोर्स मेड फॉर एक्टिरीज इफ यू वांट टू बेसिकली डीप डाइब इन्टू दा स्टॉक मार्केट फाइन्स रिस्क मैनेमेंट बैंकिंग सेक्टर जिससे प्यार होता है न यहां और फिट टाइम नहीं देखा जाता है कि मैं इसके लिए दस घंटे पड़ रहा हूं बारा घंटे पड़ रहा हूं वो चीज़े तर आये शुरेंट्स के लिए अच्छा होगा ये शुरेंट्स के लिए सर इभी CS1 दिया है नेक्स कॉन से देना ख़ली आपका solution का number cut जाएगा जैसे ऑब एक्जांपल आपका answer गलत है उसका आपका एक number कटेगा आपने कहीं silly mistake किया उसका एक number कटेगा बड़ पूरा number नहीं कटे प्रॉसस सही है फॉर्मुला सही लगा आया है सब कुछ concept दिमाग सही लगा तो number मिलेगा step marking मिलता है मेरे 12 में साइन्स बायो था सो मेरे फ्रेंड को जब मैं बिट ऐसा कुछ नहीं बेटा अच्छे से कर सकते हो अगर आपको मैट्स अच्छा लगता है तो मैट्स टाइट से सबको अच्छा लगता है तो अगर हुँआ तो यह अनौंसमेंट आने वाला है अच्छेट मुश्क हट जाएगा ठीक है तो अगर में grappling exacerbating in आप कुछ भी कर सकते हो, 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 जीवन में, मैं तो कुछ भी पॉसिबल है लाइफ में आपको सोचना पड़ेगा यूनिट टू ड्रीम इट हार्ड वर्क से यूनिट टू अचीव इट पॉसिबल तो कुछ भी है लाइफ में भगवान का अंदर में आप क्या बात कर रहे हैं कि ए एस एक्जाम लोग क्लियर कर रहे हैं जिसमें एक लाख में इसार का क्लियर हो रहे तो यूप सिकम कितना डिफिकल्डर ड करना लोग कर रहे हैं कर रहे ऐसा कुछ नहीं है बेटा आई आई में MCQA if you are not comfortable in typing shift to IEI, both institutes are same, मेरा CS1 exam नहीं गया है, अच्छा नहीं गया है, अगर देखो अभी तो CM1 नहीं लेना चाहिए, जिसका CM1 नहीं हुआ, the best is CM1 लेके चालू करो, the best is CM1 लेके चालू करो, जिसका भी CM1 नहीं लिया हुआ, CM1 लेके चालू करो, 16 तारीक से, जुड़िये मेरे साथ, 16 तारीक से, 16 तारीक को 5 बजे पहला क्लास, औरियन्टेशन जुड़िये मेरे साथ, ठीक है, सिर्टेशन बजन समय करें, जोून करें, साथ लेके चालू कर ठारीक सकते हैं, को ढूटत तू गो फर तू तो दैट वस शॉर्ट सेशन आई होब सु यह मोटिवेटेट टू टेक बिसिकली स्टार्ट बिसिकली स्टार्ट दिनेक्स अटेम्ट अपका जो भी क्वेरी जै फॉर नेक्स अटेम्ट आप इस वीडियो के चैट बॉक्स में डाल सकते हूं यह वीडियो मै यूट्यूब में भी डालूँगा, एक्सेंशन का प्रोसेस वेरी सिंपल, टैस look पर जाना है आपको एक्सेंशन के लिए apply करना है ठीक है जो लोगके बस में Q-Forum है विसे के लिए हमारा एक पुरा न्य डैस बॉट बन गया है Q-Forum पर जाएंगे, आपको your करना है और आप का extension automatic हो जाएगा ठीक है तो बहुत simple सा process है and keep laughing don't CM1 का नया batch बेटा 16 तारिक से चालू हो रहा है जुड़ी है हमारे साथ ठीक है I'll be live from Delhi New Delhi North Campus and उसके बाद Calcutta में भी हमारा batch चालू होगा but मैं यह suggest करूँ है Calcutta के students को भी कि आप लोग सब आप लोग सब 16 तारिक से चालू करिए and CS2 का batch हमारा 17 तारिक से चालू हो रहा है श्री वांगी मैं जोड़ेंगी New Delhi से हमारे साथ और फिर Calcutta में भी चालू होगा ठीक है भी अगर आपने एक्जाम दे दिया है तो अभी आप CS1 में और नहीं कर सकते हो काम class मैं देखे class आप नहीं कर सकते हो result के बाद ही अभी आप कर सकते हो और यह rule सिर्फ हमने इसलिए लगा है कि बच्चे वही काम करते हैं तीन मेहना फिर से वही चीज़ करेंगे फिर clear हो जाएगा फिर regret होगा वैसा नहीं करना है ठीक है बच्चा आपको अभी next paper के और चलन okay love you all good night and never ever take tension in your life okay bye अन्गे वीडियो यूट्यूब पे जाएगा अरे कुरुशाल तुम कैसा बात कर रहे हो तुम कहीं तुम payment कर दिये मतलब तुम सब जगह पे enroll हो गए ये कुछ नहीं है कुलकाता दिली बुल के कुछ नहीं है भई हमने हमारा सेंटर एक established किया है तुम सारा क्लास तुमको दिखेगा सारा क्लास live online होगा तुम सारा क्लास अ 워न कर सकते हो हो एकदम टेंशन वाली बात नहीं है पुरा टीम है पीछे कोई टेंशन नहीं है ठीक है बॉल्बे में आउं वकाट बॉमबे में आउंगा इसी साल आउंगा अगले मैं नहीं आँओ आउंगा बॉमबे प्रोमिस तो यह basically this was a short video and इसको मैं YouTube पर डालूँगा and yes इसमें को भी आपको queries होंगे तो आप comment box पर डाल सकते हो ठीक है? ओके, thank you all of you बाई